हेलो गाइस, जल्द ही इंडिया में Xiaomi अपना Redmi Note 12 series के स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है, जिसमें हमें देखने को मिलेगा Redmi Note 12, Redmi Note 12 Pro and Redmi Note 12 Pro Plus। यह तीनों ही फ़ोन 5G band के साथ लॉन्च होंगे। अब जल्दी से तीनों फ़ोन के डिटेल रिव्यू कर लेते हैं। Redmi Note 12 की बात करें तो यह आता है 6.67 इंच की AMOLED display, जिसका पिक्सल 1080 इंटू टू फोर हंड्रेड है। और ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यह आता है एंड्रॉयड 12 और Mi I U I 13 के साथ। इसका चिपसेट स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 1 6 एन एम जो कि ऑक्टो कोर प्रोसेसर के साथ आता है। साथ ही इसमें एड्रीनो 619 ग्राफिक्स कार्ड आता है, जो कि गेमिंग के लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। रैम और स्टोरेज की बात करें तो यह smartphone four G B, six G B, eight G B RAM के साथ और one twenty eight G B and two fifty six G B storage के साथ देखने को मिलेगा। इस स्मार्टफोन को रियर कैमरा की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 2 मेगापिक्सल के डेप्थ कैमरे के साथ आता है, जो कि टेन एटी पी पिक्सल के साथ थर्टी एफ पी एस और सिक्सटी एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्ड कर पाएगा। और फ्रंट कैमरा की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। अब इसकी बैटरी की बात करें तो यह 5000 एम एच की बैटरी आती है और यह स्मार्टफोन 33 वोल्ट के चार्जर के साथ आता है। Redmi Note 12 की थिकनेस और वेट की बात करें तो ये 8 एम एम थिकनेस और 188 ग्राम वेट के साथ आता है। इस फोन की एक्सपेक्टेड इंडियन प्राइस 15,000 के आसपास देखने को मिलेगी। सेकंड नंबर पे आ जाता है Redmi Note 12 Pro। Redmi Note 12 Pro की बात करें तो यह आता है 6.67 इंच की OLED display, जिसका पिक्सल 1080 इंटू ट्वेंटी फोर हंड्रेड है। और ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यह आता है एंड्रॉयड 12 और Mi I U I 13 के साथ। इसका चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 6 एन एम जो कि ऑक्टा कोर सी पी यू के साथ आता है और इसमें माली जी सिक्सटी एट एम सी फोर का ग्राफिक्स आता है। रैम और स्टोरेज की बात करें तो यह smartphone six G B, eight G B और ट्वेल्व जी बी रैम और one twenty eight G B and two fifty six G B storage के साथ देखने को मिलेगा। इस स्मार्टफोन का रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का है जो कि मेन कैमरा है और 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल के डेप्थ कैमरे के साथ आता है, जो कि टेन एटी पी पिक्सल के साथ 30 एफ पी एस और 60 एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्ड कर पाएगा। और इसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का फीचर्स भी मिल जाता है। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो ये 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। अब इसकी बैटरी की बात करें तो ये 5000 एम एच की बैटरी आती है और यह स्मार्टफोन 67 वोल्ट के चार्जर के साथ आता है। Redmi Note 12 Pro की थिकनेस और वेट की बात करें तो यह 7.9 एम एम थिकनेस और 187 ग्राम वेट के साथ आएगा। इस स्मार्टफोन की इंडिया में एक्सपेक्टेड प्राइस 22,000 के आसपास देखने को मिलेगी। तो गाइस थर्ड नंबर पे आता है Redmi Note 12 Pro Plus। और guys Redmi Note 12 Pro Plus की बात करें तो यह Redmi Note 12 Pro का ही थोड़ा अपग्रेड वर्जन देखने को मिलेगा, जिसमें यह eight G B, twelve G B RAM और two fifty six G B storage के साथ देखने को मिलेगा। और इसका रियर कैमरा 200 मेगापिक्सल को देखने को मिलेगा, जो कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ आएगा, जिससे काफ़ी स्मूथ फोर के थर्टी एफ पी एस की वीडियो बना सकेंगे। और इसका चार्जर 120 वाट का देखने को मिलेगा, जो कि 19 मिनट में 0 से 100% बैटरी को फुल चार्ज कर देगा। इसकी थिकनेस 7.9 एम एम और वेट 187 ग्राम है। और इस स्मार्टफोन का इंडिया में एक्सपेक्टेड प्राइस 28,999 के आसपास देखने को मिलेगा।
तो गाइस क्या आप भी redmi note 12 series का वेट कर रहे हैं तो कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद।